और अब बातचीत करते हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट खबर के बारे में जो कि भारत में निवेश को प्रभावित कर सकती है। भारत और मॉरिशस ने Double Taxation Avoidance Agreement में संशोधन किया है। इससे मॉरिशस से भारत आने वाले अरबों डॉलर के फॉरेन इन्वेस्टमेंट पर असर पड़ सकता है। सो ज़्यादा जानकारी के लिए बातचीत करते हैं हमारी सहयोगी SurabhiUpadhyay से। सुरभि जी, क्या खबर क्या लेके आई हैं आपने? बिल्कुल आज मार्केट में मूड भी अच्छा नहीं था और <laughs> ये वाली खबर भी।
नीरज जी, ऐसा है कि ये इशू मैं कई सालों से कवर कर रही हूँ, तो ऐसा मुझे जब ये अमेंडमेंट की बात आई तो मुझे लिटरली लगा कि जैसे वो पुराना घोस्ट है वो सडनली उठ करके वापस आ गया।
हाँ। हाँ।
ये मॉरिशस एफपीआई टैक्सेशन का जो एक तरह का भूस, भूत था, घोस्ट था।
हम्म, हम्म।
So let's just talk about कि एग्जैक्टली हुआ क्या है। हम्म। ये इस अमेंडमेंट की जो बात करी जा रही है जो मार्च 2024 में किया गया है, ये एक्चुअली दूसरा अमेंडमेंट है।
हम्म।
पहला बहुत ही इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट इस ट्रीटी का हुआ था 2016 में। तो पहले अभी की बात करते हैं कि ये क्या अमेंडमेंट है।
ओके। हम्म।
अमेंडमेंट ये कह रहा है कि जो India-Mauritius double taxation avoidance treaty है उसमें एक प्रिंसिपल पर्पस टेस्ट को ऐड करा जाए।
हम्म।
ना, ये प्रिंसिपल पर्पस टेस्ट का जो मेन ऑब्जेक्टिव है वो ये है कि आप ये असर्टन करें कि जो भी थर्ड, थर्ड पार्टी, मतलब neither Mauritius resident nor India resident, कोई भी थर्ड पार्टी एंटिटी है, यूएस की एंटिटी, कहीं और की एंटिटी है, वो मॉरिशस के थ्रू अपना बेस सेटअप करके क्या इसलिए आ रहे हैं, सिर्फ इसलिए कि उनको इंडिया में टैक्सेस नहीं देने।
हम्म।
अगर ये इशू है तो ये एंटिटी जो है प्रिंसिपल पर्पस टेस्ट फेल कर देगी और फिर इंडियन टैक्स डिपार्टमेंट कह सकता है कि आपको ट्रीटी का बेनिफिट नहीं दिया जाएगा, जो, जो फेवरेबल टैक्स रेजीम जो है।
हम्म। हम्म।
अब थोड़ी बात आती है यहाँ पे 2017, वो समझना जरूरी है कि इतना हल्ला क्यों मच रहा है।
हम्म।
वो इसलिए मच रहा है क्योंकि जब पहला अमेंडमेंट हुआ था 2016 मई 2016 में अमेंडमेंट हुआ था, उसमें ये कहा गया था, इंडिया ने कहा कि आगे जाके हम किसी तरह की टैक्स लीकेज बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करेंगे, लेकिन जितना पीछे का है अप टिल 31 मार्च 2017 उसको ग्रैंडफादर कर दिया जाएगा, तो उस इन्वेस्टमेंट को नहीं छेड़ते हैं।
हम्म। ठीक है।
लेकिन 2017 फर्स्ट अप्रैल के बाद से जितना भी फॉरेन इन्वेस्टमेंट मॉरिशस से आ रहा है उसको इंडिया का कैपिटल गेन्स टैक्स देकर ही वो इन्वेस्टमेंट आ सकता है।
हम्म। हम्म।
तो अब सबसे बड़ा इशू आ जा रहा है इंटरप्रिटेशन पे कि क्या ये अमेंडमेंट जो ये पुराना जितना भी ग्रैंडफादर्ड अमाउंट था जो 2017 के पहले, और काफी बड़ा अमाउंट है, आ, मतलब we are talking about over you know 4 lakh crore अगर हम एफपीआई इन्वेस्टमेंट देखें इक्विटी मार्केट में, डेट मार्केट में, तो क्या इस अमेंडमेंट से ये जो पुराना जितना इन्वेस्टमेंट है उस पर भी टैक्स डिपार्टमेंट नई स्क्रूटनी खोल सकता है, नया क्वेश्चन मार्क लगा सकता है, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा मतलब डीस्टेबलाइजिंग हो जाएगा।
हम्म। हम्म।
तो अभी इस पे एग्जैक्ट क्लैरिटी नहीं आई है क्योंकि जो वर्डिंग है मैंने देखा है, जो बड़े केयरफुली जो वर्डिंग लिखी गई है, वो वर्डिंग में इंटरप्रिटेशन आ रहा है कि शायद टैक्स डिपार्टमेंट ने अपने को उतना स्पेस दे रखा है कि हम पुराना भी आपसे पूछ सकते हैं, लेकिन जब तक इस पे स्पेसिफिक क्लैरिफिकेशन नॉर्थ ब्लॉक से नहीं आएगा तब तक थोड़ी अटकलें लगाई जा रही हैं। मॉरिशस की जो इंपॉर्टेंस है, मैंने I just end with this context कि मॉरिशस एक ज़माने में 2016 से पहले बहुत बड़ा डेस्टिनेशन होता था। एफडीआई हो, एफपीआई हो, इक्विटी मार्केट में हो, डेट कैपिटल मार्केट में हो, बहुत सारा पैसा मॉरिशस, मॉरिशस से आ रहा था। अब वो कम हो गया है इस 2016 के अमेंडमेंट के बाद, क्योंकि आपको टैक्स दे के आना पड़ेगा, कैपिटल गेन्स टैक्स आपको देना पड़ेगा।
लेकिन फिर भी आ, मतलब the amounts are still very large. Singapore काफ़ी मतलब जुरिस्डिक्शन काफ़ी बड़ा है, लेकिन फिर भी मॉरिशस इज इंपॉर्टेंट।
फ्लोरिश हुआ।
तो एज लॉन्ग एज पुराना वाला ना छुएं, मार्केट ठीक रहेगी।
सो, दो चीज़ें इसमें हुई आपके हिसाब से। एक दो हज़ार एक अप्रैल 2017 से के बाद जो भी हुआ ना, उसमें ग्रैंडफादरिंग का बेनिफिट आपको नहीं मिलेगा, कैपिटल गेन देना पड़ेगा। और जो लेटेस्ट अमेंडमेंट है उसमें कोई भी एंटिटी कहीं भी लिस्टेड है, अगर वो वाया मॉरिशस आ रही है तो वो उस दायरे में आ जाएगी।
हाँ हाँ,
यानी दो ये
नहीं, ग्रैंडफादरिंग तो 2016 में हो गई थी, वो हो गई थी, हाँ एग्जैक्टली, कि अब ऐसा तो नहीं है कि इस अमेंडमेंट से आप वो ग्रैंडफादरिंग मतलब वापस ले लेंगे, वो सबसे बड़ा फियर है।
वो हो गई है, लेकिन वो स्क्रूटनी हो सकती है। तो एक चीज़ बताइए, ज़्यादातर पैसा तो मॉरिशस में बाहर से ही आता है, मॉरिशस के बाद अपना कुछ तो है नहीं।
जी बिल्कुल, बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल सही बात है।
<laughs> तो
और इसीलिए टैक्स डिपार्ट इसलिए 2016 में करा गया था, because अब इंडियन रेवेन्यू डिपार्टमेंट भी समझता है कि लोग हाँ।
हाँ।
क्यों मॉरिशस से आ रहे थे, सिर्फ इट्स नॉट जस्ट टूरिज्म के आप घूमने फिरने गए, अगर आपने वहाँ पे प्रेजेंस बनाई है किसी वजह से बनाई होगी, क्योंकि taxtreaty बहुत फेवरेबल थी, इसलिए उस समय उसको टाइटन किया गया।
हाँ। राइट,
लेकिन ये कहा गया कि पुराना हम नहीं छुएंगे।
पुराना नहीं छुएंगे।
अब यही वाली बात आ रही है कि इस अमेंडमेंट के बाद अब आप, आप क्या कह रहे हैं, अब आप दोबारा पुराने में तो नहीं जाएंगे। एज लॉन्ग एज ये फ्यूचर में रहे, प्रोस्पेक्टिव रहे, तो इसमें कोई खराबी नहीं है, क्योंकि इस तरह का टेस्ट बहुत सारी ग्लोबल ट्रीटीज में आजकल इनकॉर्पोरेट हो रहा है, तो सही है।
टैक्स एक्सपर्ट्स क्या बोल रहे हैं इस बारे में?
टैक्स एक्सपर्ट्स का यही कहना है कि अगर आप इसको प्रोस्पेक्टिव करें, मतलब फ्यूचर के लिए करें, तो कोई दिक्कत की बात नहीं है।
तब तो ठीक है,
स्ट्रक्चरली ये चीज़ सही है। बहुत सारी टैक्स ट्रीटीज में ये प्रिंसिपल पर्पस टेस्ट दिया जाता है कि स्टैब्लिश करने के लिए कि, कि आपका कोई वैलिड रीजन है कि नहीं ये टैक्स का स्ट्रक्चर बनाने के लिए, कि सिर्फ टैक्स बचाने के लिए आप मतलब फलाना फलाना ट्रांजैक्शन कर रहे हैं, इस जगह से आ रहे हैं, उस जगह से आ रहे हैं, तो आपको प्रिंसिपल पर्पस टेस्ट पास करना है। इट्स अ फेयर मतलब स्ट्रक्चर और इट्स अ फेयर सिस्टम जो ग्लोबल टैक्सेशन में आजकल सारे मतलब बहुत कंट्रीज में ये जा रहा है। तो फ्यूचर में करें कोई दिक्कत नहीं है, पास्ट तो आप नहीं छूने वाले हैं।
पास्ट में यस,
ये ये सब कुछ इसी पे अटका हुआ कि आप कहीं पास्ट तो दोबारा नहीं खोल देंगे।
हाँ, चूंकि बड़ा अमाउंट है। ऐसे मुझे ध्यान है एक बार बहुत पहले ये भी हुआ था कि जो मॉरिशस का फंड आ रहा है उस पर किसने पैसे लगाए हैं, उसका भी केवाईसी चाहिए मुझे।
हम्म जी, ये ये चीज़ें एग्जैक्टली ये 2016-17 से ही हुआ था। सेबी ने बहुत सारे नॉर्म्स टाइटन करे थे कि जो पोस्ट बॉक्स कंपनीज मॉरिशस से आती हैं, इनका मतलब रियल बेनिफिशियल ओनर कौन है।
राइट, यस, कौन है उनका ओनर?
ये पैसा तो आ रहा है एक्स वाई जी मॉरिशस से, लेकिन ये एक्स वाई जी है कौन, इसकी क्या आइडेंटिटी है, इसका क्या केवाईसी करा गया है कि नहीं करा गया है, कहीं ये टेरर फंडिंग का पैसा तो नहीं है। तो ये बहुत सारे रिफॉर्म्स पिछले कई सालों में हो चुके हैं। आइडेंटिटी इवन अभी इवन जो एफपीआई के जो लेटेस्ट जो रेगुलेशन सेबी ने करे थे वो इसलिए करे थे कि बेनिफिशियल ओनर अल्टीमेटली पैसा है किसका, वो थोड़ा क्लियर कट मतलब पता रहे इंडियन रेगुलेटर्स को। तो वो चीज़ें हो रही हैं। लेकिन टैक्स के मामले में टैक्स एक्सपर्ट्स का यही कहना है कि एक टैक्स में स्टेबिलिटी और प्रिडिक्टेबिलिटी होनी चाहिए। अगर आपने पहले कोई चीज़ प्रॉमिस करी थी तो अब सडनली उसको जाके अगर आप चेंज करेंगे तो काफ़ी खलबली मच सकती है। That is the only worry.
ये बहुत ही मिलियन ट्रिलियन डॉलर क्वेश्चन देखिए अभी अनरिलेटेड है लेकिन एग्जांपल दे रहा हूँ मैं, जिन्होंने इलेक्टोरल बॉन्ड में दिए थे उनको ये प्रॉमिस था कि आपकी आइडेंटिटी डिस्क्लोज नहीं होगी, अभी हो गई तो कुछ भी हो सकता है।
एग्जैक्टली yes, अब तो कुछ भी हो सकता है।
<laughs> तो ये एक अभी थोड़ी मार्केट की टेंशन रहेगी, जब तक क्लैरिटी नहीं आती नॉर्थ ब्लॉक्स यानी फाइनेंस मिनिस्ट्री की तरफ से, तब तक थोड़ी मुश्किल रहेगी। सुरभि, बहुत बहुत शुक्रिया ये पूरा एक्सप्लेन करने के लिए। तो ये एक मुश्किल हो सकती है, लेकिन देखते हैं, हो सकता है क्लैरिटी आ ही जाए इसमें।